हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hack चैनल पे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में लगे होंगे जोरों शोरों से, ठीक है। और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी computer की सीरीज चल रही है, जिसमें ऑलरेडी हम लोगों ने नाइन क्लासेस डिस्कस कर लिया। आज हमारी टेंथ क्लास होने वाली है किस टॉपिक पे, तो इंटरनेट एंड इट्स सर्विसेज की। अगर आपने अभी तक एक भी क्लास नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद आप प्लेलिस्ट से जाके सारी क्लासेस को चेक कर लें, क्योंकि सारी क्लासेस आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही यूजफुल है, ठीक है। तो हमारे क्लास में आपको खास क्या मिलता है, तो आपको कंटेंट मिलता है बाइलिंगुअल में, मतलब क्या कि आपको हिंदी एज वेल इंग्लिश में कंटेंट देखने को मिलता है। साथ ही साथ मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो computer में आए हुए हैं, वो भी वन लाइनर फॉर्म में, ताकि आप बड़ी आसानी से उसको क्या कर सके, रिवाइज कर सके, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने बहुत सारी चीजें डिस्कस कर ली है computer के हिस्ट्री के बारे में, इंट्रोडक्शन के बारे में, सॉफ्टवेयर के बारे में, hardware के बारे में, एमएस ऑफिस के पैकेज के बारे में डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो चलिए आज शुरू करते हैं इंटरनेट के बारे में, जानते हैं क्या खास रहने वाला है आज के क्लास में, ठीक है। तो क्लास शुरू करने से पहले जैसा कि आपको पता है कि एक टेबल ऑफ कंटेंट होता है, जिसमें मैं आपको एक ओवरव्यू देता हूँ कि आज के क्लास में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे इंटरनेट के बारे में कि इंटरनेट क्या होता है, फिर जानेंगे हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट, फिर जानेंगे कि कौन-कौन से डोमेन नेम यूज होते हैं इंटरनेट में, ठीक है। फिर जानेंगे कि इंटरनेट कैसे कनेक्टिविटी बनाई जाती है, डायल अप कनेक्शन, वाईफाई से, ठीक है, मॉडेम से, सारी बातें जानेंगे डिटेल में, ठीक। फिर बात करेंगे सम प्रोटोकॉल्स जो कि इंटरनेट यूजर को फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल्स के बारे में बात करेंगे। फिर बात करेंगे वेब ब्राउजर के बारे में कि कौन-कौन से वेब ब्राउजर यूज होते हैं और इसका यूज क्या होता है, ठीक है। सर्च इंजन के बारे में जानेंगे, फिर जानेंगे वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में, और लास्ट में होगा एक क्वेश्चन आंसर का सेशन, जिसमें आपको दस सेकंड मिलते हैं और सवाल के जवाब आपको देने पड़ते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि इंटरनेट होता क्या है, ठीक है। तो इंटरनेट एक इंटरकनेक्टिविटी बनाता है आपके सिस्टम का, किससे, तो ग्लोबल से, ठीक है। मतलब पूरी दुनिया से आपका एक कनेक्टिविटी बनाता है, ठीक है। तो ये क्या है, global system of interconnected computer network है, ठीक है। तो computer नेटवर्क का एक ग्लोबल सिस्टम है, ठीक है। तो उससे कनेक्ट करने के लिए आपको कुछ प्रोटोकॉल, कुछ सूट क्या करने पड़ते हैं, फॉलो करने पड़ते हैं। कौन से, टीसीपी, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, या फिर आपको इंटरनेट प्रोटोकॉल फॉलो करने पड़ते हैं। तो आपने देखा होगा कि आपके सिस्टम का एक आईपी होता है, जिससे आप मोडेम से कनेक्ट करते हो इंटरनेट, या फिर मोबाइल से करते हो तो आपके सिम कार्ड, अ, फोन के अंदर क्या होता है, एक आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। To link several billion device world wide, ठीक है। इसका यूज क्यों करते हैं, ताकि हम सेवरल बिलियन जो डिवाइसेज हैं, ठीक है, उनसे अपनी कनेक्टिविटी बना पाए, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, सुपर नेटवर्क बोलते हैं, क्योंकि ये बहुत लार्ज कनेक्टिविटी बनाता है, ठीक है, ग्लोबल कनेक्टिविटी बनाता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, super network. Internet connectivity is provided by internet service provider like BSNL, Airtel, Reliance, ETC.
तो इंटरनेट की कनेक्टिविटी हमें कौन प्रोवाइड कराता है? ऐसा तो नहीं कि हम डायरेक्ट कनेक्ट करें और इंटरनेट कनेक्ट हो जाए, ठीक है। तो हम किस पे डिपेंड होते हैं? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के, ठीक है। जैसे आप मोबाइल से नेट कनेक्ट करते हो तो अपना सिम कार्ड जो लेते हो वही होता है आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। अगर आपके पास बीएसएनएल का है तो आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर बीएसएनएल होगा, एयरटेल का सिम है तो एयरटेल होगा, ठीक है, जियो का है तो रिलायंस होगा, ठीक है। तो आपको कनेक्टिविटी बनाने के लिए इंटरनेट से आपको किसकी हेल्प लेनी पड़ती है? आईएसपी की, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, ठीक है। तो ये एक फ्लो डायग्राम है, ठीक है। आप देख लेना कि कैसे कैसे कनेक्टिविटी बनता है, ठीक है। इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए आप मोडेम से कनेक्ट करते हो, ठीक है। तो मोडेम में क्या होता है कि आईपी होता है जो कि आपको कौन देता है? आईएसपी देता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। फिर उसकी कनेक्टिविटी आप राउटर से कर सकते हो, तो क्योंकि राउटर में बहुत सारे केबल्स होते हैं जिसके कनेक्ट आप वाईफाई से कर लो, ठीक है। तो फिर आपको वायरलेस मिल जाएंगे सारी चीजें कनेक्टिविटी, या फिर आप डायरेक्ट वहां से डायल अप कनेक्शन यूज कर सकते हो, या फिर आप स्विच में डाल दो, स्विच से क्या होगा कि स्प्लिट कर सकते हो अपने कनेक्टिविटी को, ठीक है, और अपना एक लोकल एरिया नेटवर्क बना सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट जानते हैं कि हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट, कि इंटरनेट का इतिहास क्या था। सबसे पहले इंटरनेट का नेटवर्क कब बना, ठीक है, क्या क्या उसमें चेंजेज आए, ठीक है, तो सारी चीजें बात करते हैं और वही बात करेंगे जो कि हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बीच के ईयर्स गैप भी होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 1969। 1969 में क्या हुआ था? तो क्या हुआ था कि पहला नेटवर्क डेवलप हुआ था, वर्ल्ड का पहला नेटवर्क डेवलप हुआ था। किसने किया था? तो एप्रानेट ने किया था, ठीक है। तो ये क्या था? एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी था एप्रानेट। उसने क्या किया, पहले नेटवर्क कनेक्टिविटी बनाई, वर्ल्ड का पहला नेटवर्क कनेक्टिविटी बनाई थी, ठीक है। तो याद रखना किसने बनाई थी, तो एप्रानेट ने, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि 1978 में रे टॉमलिंसन ने क्या किया, ईमेल को डिस्कवर किया, मतलब क्या इंट्रोड्यूस किया ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक्स मेल को क्या किया, इंट्रोड्यूस किया। इससे पहले इलेक्ट्रॉनिक्स मेल के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी, कोई यूज नहीं करता था, ठीक है। तो 1971 में टॉमलिंसन ने क्या किया, इसको इंट्रोड्यूस किया। उसके बाद क्या हुआ, 1983 में TCP IP become the standard communication method for ARPANET, ठीक है। तो एप्रानेट के कनेक्टिविटी के लिए, कम्युनिकेशन के लिए स्टैंडर्ड कौन सा बन गया, टीसीपी आईपी, मतलब क्या है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल इंट्रोड्यूस हो गया था, ठीक है। अगर आपको एप्रानेट से नेट नेटवर्क कनेक्टिविटी बनानी पड़ेगी तो आपको इन सारे प्रोटोकॉल को क्या करने पड़ेंगे, फॉलो करने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, 1989 में डब्ल्यू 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 सी आ गया, मतलब क्या है, वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम आ गया, ठीक है। तो W W W world wide web तभी से इंट्रोड्यूस होने लगा, ठीक है। फिर क्या हुआ कि 1990 और 1991 के बीच में क्या हुआ कि पहला web browser world wide create कर दिया गया, किनके द्वारा, तो सर टिम बर्नर्स ली के द्वारा, ठीक है। तो इससे पहले कोई वेब ब्राउजर नहीं था, एप्रानेट वगैरह से क्या करते थे, उनके प्रोटोकॉल को फॉलो करके कनेक्टिविटी बनाते थे सिस्टम में, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि 1990-91 में सर टिम बर्नर्स ली ने क्या किया, एक पहला वेब ब्राउजर बना दिया वर्ल्ड के लिए, ठीक है, जिससे क्या हुआ कि वर्ल्ड वाइड कनेक्टिविटी बन गई लोगों में, ठीक है। तो आप क्या कर पा रहे थे, वेब ब्राउजर से जाके अपनी कनेक्टिविटी सारे जगह बना ले रहे थे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि 1995 में इंटरनेट लॉन्च हुआ इंडिया के द्वारा, इंडिया में किसके द्वारा, वीएसएनएल के द्वारा, ठीक है। बाद में ये बीएसएनएल हो गया, ठीक है। तो पहले ये क्या था, वीएसएनएल। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है इंटरनेट कनेक्शन की इंटरनेट में कनेक्टिविटी बनाएंगे कैसे, ठीक है। तो bandwidth and cost are the two factor that help you in deciding which internet connection is to use, ठीक है। तो आपको कौन सा इंटरनेट कनेक्शन यूज करना है, ठीक है, उसके लिए दो फैक्टर है। पहला तो आपको बैंडविड्थ क्या मिल रहा है और कॉस्ट क्या है, ठीक है। अब दोनों पे रिलायबल है, क्योंकि आपको बैंडविड्थ अच्छा चाहिए और कॉस्ट क्या चाहिए, कम चाहिए। अगर बहुत ही कॉस्टली होगा तो क्या करोगे, लो बैंडविड्थ को प्रेफर करोगे, ठीक है। The speed of internet access depends on bandwidth. क्यों बैंडविड्थ पे क्यों फोकस करते हैं, क्योंकि आपके इंटरनेट की जो स्पीड होगी वो फुली डिपेंड करती है कि आपकी बैंडविड्थ क्या एलोकेटेड है, ठीक है। अगर आपकी बैंडविड्थ एलोकेटेड है 100 एमबीपीएस, ठीक है, तो आपको 100 एमबीपीएस की स्पीड मिलेगी। अब मगर 100 एमबीपीएस अगर बहुत ज्यादा कॉस्टली होगा, आप अफोर्ड नहीं कर पाओगे, ठीक है, तो आपको क्या देखना पड़ेगा, बैंडविड्थ के साथ साथ कॉस्ट भी फैक्टर में इंक्लूड करना पड़ेगा, दोनों देखोगे, ठीक है। और आपके लिए बेस्ट है कि 50 एमबीपीएस वाला बैंडविड्थ सही है क्योंकि उसका कॉस्ट भी अच्छा पड़ रहा है, तो आपके लिए वो बेस्ट सूटेबल है, ठीक है। तो सबसे पहले जो कनेक्टिविटी होती थी वो डायल अप कनेक्शन होता था, ठीक है। सबसे पहले जो कनेक्टिविटी या इंटरनेट कनेक्शन का वो आया डायल अप कनेक्शन। तो डायल अप में क्या होता था, डायल अप मेथड में कनेक्टिविटी इंटरनेट की होती थी किसके द्वारा, तो आपके एग्जिस्टिंग टेलीफोन, ठीक है। तो आपका जो टेलीफोन का केबल आया था ना, उसी से इंटरनेट की कनेक्टिविटी हो जाती थी। आप उसी से एक और केबल निकाल लेते थे और अपने कंप्यूटर में अटैच कर लेते थे, ठीक है। तो सबसे पहला इंटरनेट कनेक्टिविटी थी, ठीक है। इसके ड्रॉबैक क्या था कि स्पीड बहुत स्लो था, ठीक है। आपका डेटा ट्रांसमिशन बैंडविड्थ बहुत ही कम था, केबी में था, ठीक है। उसको ओवरकम करके उससे अच्छा बनाया गया, क्या डेवलप किया गया, ब्रॉडबैंड कनेक्शन, ठीक है। तो हाई स्पीड इंटरनेट एक्सेस मिलने लगा आपको, ठीक है। डेटा बहुत ही फास्ट ट्रांसफर होने लगा, ट्रेडिशनल डायल अप एक्सेस से ज्यादा फास्ट आपको डेटा मिलने लगा, ठीक है। तो उसमें भी तीन कैटेगरी थी। सबसे पहला था digital subscriber line, DSL, it is a popular broadband connection था, ठीक है। तो सबसे पहला पॉपुलर ब्रॉडबैंड कनेक्शन कौन था, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ठीक है। तो ये क्या करता था, डेटा को डिजिटल फॉर्म में, डिजिटल पैकेट के फॉर्म में आपको देता था, तो स्पीड अपने आप इंक्रीज हो गई। जैसे डिजिटल फॉर्म क्या है, 0 1 के फॉर्म में ऐसे कनेक्टिविटी बनाने के लिए आपको डेटा पैकेट्स देता था, ठीक है।
ठीक है। उसके बाद क्या है, केबल मोडेम, ठीक है। तो आपने देखा होगा वो मोडेम जिसके अंदर केबल लगते थे, ठीक है। This service enable cable operator to provide broadband using the same coaxial cable that deliver pictures and sound to your TV set, ठीक है। तो केबल मोडेम आया, ठीक है। तो केबल ऑपरेटर को प्रोवाइड किया गया कि आप ब्रॉडबैंड की तरह यूज कर सकते हो, जो आपका कोएक्सियल केबल है ना, जिससे आपने क्या दिया है टीवी सेट में जो केबल देते थे, जिससे आप बहुत सारे चैनल देखते थे, क्या किया कि उन्हीं के माध्यम से इंटरनेट को भी प्रोवाइड कराने लगा, आपकी कनेक्टिविटी भी बनाने लगा। तो ऐसा होता था कि आपके पास केबल ही है, उससे एक और तार जोड़ता था, एक्सटेंड करता था और आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी भी सेम कोएक्सियल केबल पर प्रोवाइड करा देता था, ठीक है। तो इसकी स्पीड बढ़ गई, ठीक है, क्योंकि इसमें केबल यूज किया तो इसकी स्पीड बढ़ गई, क्योंकि टीवी के लिए हाई बैंडविड्थ चाहिए होती थी, ठीक, यूएचएफ वीएचएफ चाहिए होती थी, तो इसकी बैंडविड्थ बढ़ गई तो स्पीड भी बढ़ गया। इसका स्पीड कितना हो गया, 1.5 एमबीपीएस और उससे ज्यादा स्पीड आपको मिलने लगा, ठीक है। तो उस समय के लिए आपके लिए 1.5 एमबीपीएस की स्पीड बहुत मायने रखती थी, बहुत ज्यादा होती थी। अब के लिए तो बहुत कम है, बहुत ही ज्यादा कम है, ठीक। उसके बाद क्या हुआ, ब्रॉडबैंड ओवर पावर लाइन आ गया, उसको क्या बोलते हैं, बीपीएल। तो BPL is the delivery of broadband over the existing low and medium voltage electric power distribution network, ठीक। तो ब्रॉडबैंड ओवर पावर लाइन क्या हुआ कि पावर लाइन जैसे पोल पे देखते हैं ना, तार खींच खींच के जो ले जाते थे, ठीक है, उसके अंदर पावर भी होता था, ठीक है। तो आप जब राउटर में अपने लगाते थे, मोडेम में लगाते थे, तो उसको पावर देने की जरूरत नहीं पड़ती थी, एक एक्स्ट्रा पावर तो चाहिए ही होता था, लेकिन उसमें उस केबल में भी पावर होता था, क्योंकि जैसे ही आप इंसर्ट करते तो बल्ब ब्लिंक करता, ठीक है। तो पावर के कारण आप इसको क्या कर सकते थे, बहुत लंबे एरिया, दूर रिमोट एरिया तक इसको एक्सटेंड कर सकते थे, पोल के ऊपर से ले जाओ, जहां तक आपको ले जाना वहां तक आप ले जाते थे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, डेवलपमेंट आया वायरलेस कनेक्शन का, ठीक है। तो wireless broadband connects a home और a business to the internet using radio link between the customers location and the service provider facility, ठीक। तो वाईफाई में क्या हुआ कि आप रेडियो लिंक पे वर्क करते थे, ठीक है। रेडियो लिंक क्या करता था, आपके कस्टमर के लोकेशन तक पहुंचता था, ठीक है। उसके लिए आपको एक रिसीवर लगाना पड़ता था, और सर्विस प्रोवाइडर क्या करता था, एक ट्रांसमीटर लगाता था, ठीक है। तो वहां से सिग्नल ट्रांसमिट करता था रेडियो लिंक पे, और रिसीवर कस्टमर क्या करता था, उसको रिसीव कर लेता था, ठीक। उसी के अंदर आया वाईफाई, जिसको बोलते हैं वायरलेस फिडिलिटी। वाईफाई से आप सभी परिचित हो गए। फिर आया वाईमैक्स, उसको बोलते थे world wide interoperability for microwave access, ठीक है। तो ये माइक्रोवेव पे काम करने लगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, हाई कनेक्टिविटी होगा। तो it is one of the hottest broadband wireless technology around today, ठीक है। तो ये क्या है, सबसे हॉटेस्ट, मतलब क्या है कि सबसे ट्रेंड में है, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ज्यादा हाई है। उसके बाद क्या आ गया, मोबाइल वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस, ठीक है। This service are also becoming available for mobile telephone service provider and other, जो कि आप मोबाइल से यूज करते हो, ठीक है। आप मोबाइल से भी इंटरनेट कनेक्टिविटी आसानी से कर लेते हो, ठीक है। तो ये किसके बदौलत कर लेते हो, मोबाइल वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस के, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है डोमेन नेम्स, ठीक है। तो डोमेन नेम्स क्यों पड़ा, ठीक है, क्योंकि इसका यूज होता था कि आइडेंटिफाई करने के लिए कि आपने सर्विस प्रोवाइडर को आइडेंटिफाई करते थे इंटरनेट के थ्रू, ठीक है, कि सच एज वेबसाइट है, कि ईमेल सर्विस प्रोवाइड कराता है, कि क्या करवाता है, ठीक है। आप डोमेन नेम से पता कर लेते थे कि उसकी आइडेंटिटी क्या है, कि वो हमें इंटरनेट पे क्या प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। ईमेल का जैसे कि डोमेन नेम होता है डॉट जी एम एल, ठीक है, तो आपको पता होता है कि ये ईमेल के लिए, ठीक है। वेबसाइट के लिए डॉट कॉम होता है, डॉट ओ आर जी होता है ऑर्गेनाइजेशन वाले के लिए, ठीक है। तो डोमेन नेम बहुत ही जरूरी पड़ गए, ठीक है। तो दो प्रकार का डोमेन नेम होता था, टॉप लेवल डोमेन, ठीक है, और उसके बाद होता था सब डोमेन। तो टॉप डोमेन क्या होता है, जो स्टैंडर्ड यूआरएल होता है, ठीक है। जैसे कि मान लो कि मेरे चैनल का नाम है, मैंने ऐसा चैनल बनाया अपना W W dot study hack, ठीक है, हैक्स डॉट कॉम। तो ये क्या होगा, मेरा टॉप लेवल डोमेन होगा, मेन डोमेन होगा। लेकिन इसके साथ ही मैंने एक और वेब पेज इंक्लूड कर दिया, ठीक है, जैसे कि मैंने किया पेज नंबर टू, तो अब जैसे पेज नंबर टू पे जा रहे हो, ये क्या हो जाएगा, सब डोमेन हो जाएगा, ठीक है। ये मेरे पेज दो का एड्रेस है, या मैं उसमें मॉक डाल रहा हूँ, ठीक है, तो मॉक का एक अलग पेज बना रहा हूँ, ठीक है, तो वो हो जाएगा हमारा सब डोमेन, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, हिंदी वाले छात्रों के लिए देख लेना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं लिस्ट ऑफ डोमेन्स की, कौन कौन से डोमेन हो गए हैं, ठीक है। आप ये देख लेना कि हिस्ट्री ऑफ डोमेन नेम्स क्या क्या थी, ठीक है, आपके पास मिल जाएगा पीडीएफ में, ठीक है। मैं बता देता हूँ कि डॉट सी ओ एम लगा होता है, डॉट कॉम लगा होता है, तो ये क्या डिनोट करता है कि कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है, इस पे सारी कमर्शियल चीजें मिलेंगी हमको, ठीक है। डॉट ओ आर जी होता है तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस लगाती है, ठीक है, जिनको कोई भी प्रॉफिट नहीं चाहिए, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जैसे एनजीओ वगैरह होते हैं, अपने वेबसाइट बनाएंगे तो उसके आगे क्या लगाएंगे, डॉट ओ आर जी, ठीक है। जैसे आप कमर्शियल कोई भी चीज बेचते हो, ठीक है, तो उसके बाद क्या लगा तो डॉट सी ओ एम, क्योंकि आप कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ जाते हो। अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन सर्विस प्रोवाइडर होगा तो क्या लगाएगा, dot I N, I N F O, ठीक है, डॉट इन्फो लगाता है कि इससे पता चलता है कि आपका जो डोमेन बता रहा है कि आप क्या प्रोवाइड कराते हो, तो इंफॉर्मेशन सर्विस प्रोवाइड कराते हो, ठीक है। कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन होता है तो क्या करता है, डॉट एडू लगाता है, ठीक है, ई डी यू, ठीक है, तो इससे आपको पता चल जाता है कि ये क्या है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, ठीक है। अगर गवर्नमेंट की साइट जाते हो तो डॉट जी ओ भी लगा होता है, इससे पता चल जाता है आपको कि ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, ठीक है। डॉट डी ई एफ लगा होगा तो डिफेंस की वेबसाइट है, डॉट को डॉट इन लगा होता है तो कमर्शियल इन इंडिया, ठीक है। ये कम डॉट कॉम हो गया, कमर्शियल हो गया, ठीक है, वर्ल्ड वाइड के लिए। लेकिन आपको इंडिया के अंदर कमर्शियल करना है तो डॉट को डॉट इन लगाना पड़ेगा, I N है इंडिया के लिए, ठीक है। अगर डॉट नेट लगाते हो तो network centre, different network centre है, उसकी कनेक्टिविटी बताएगा आपको। डॉट एम आई एल लगाते हो तो मिलिट्री ऑफ डिफेंस का होगा साइट, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, डोमेन नेम से पता कर सकते हो कि ये क्या प्रोवाइड करवाता है, कौन सी सर्विस हमें प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें।
नेक्स्ट कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं उसके बारे में, तथ्य क्या जान लेते हैं कि the electronic page seen on the internet are called web page, ठीक है। जो भी हमें पेज दिखाई देता है इंटरनेट पे, इलेक्ट्रॉनिक पेज होता है, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉनिकली जनरेट होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, वेब पेज बोलते हैं, ठीक है। Many web page linked with each other combined to form a website, ठीक है। और बहुत सारे वेब पेज को एक साथ कंबाइन कर देते हैं, एक दूसरे से लिंक कर देते हैं, तो क्या बन जाता है, वेबसाइट, ठीक है। तो जैसा कि आप पहला पेज खुलता है तो वो क्या होता है, वेब पेज उसको बोलते हैं। लेकिन आप क्या करते हो, जैसे मान लो मैंने अपने वेबसाइट बनाया तो ऐसा नहीं होगा कि इसमें सिर्फ होम पेज ही होगा, ठीक है, उसमें कोर्सेज के सेक्शन होंगे, मॉक के होंगे, ठीक है, टेस्ट के होंगे, आपके लिए रिव्यू का सेक्शन होगा, ठीक है, फीडबैक का होगा। तो सारी पेजें एक के बाद एक लेआउट होगी और लिंक्ड होगी, ठीक है, सारी कंबाइन होगी। तो इसको हम क्या बोलेंगे, कलेक्टिवली इसको बोलेंगे वेबसाइट। तब मैं क्या बोलूंगा कि ये मेरा वेबसाइट है, ठीक है। Web page can be written in the language which is known as HTML, ठीक है। तो वेब पेज कौन से लैंग्वेज में लिखा जाता है, तो एचटीएमएल में। एचटीएमएल का फुल फॉर्म क्या है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो आपको भी कोई वेब पेज बनाना होगा तो आपको कौन से लैंग्वेज में आपको बनाना पड़ेगा, एचटीएमएल में, ठीक है। आपको एचटीएमएल आना चाहिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, फिर आप प्रोग्रामिंग करोगे तो आपका वेब पेज डिजाइन हो जाएगा, ठीक है। A protocol called HTTP, Hypertext Transfer Protocol, is used to transmit and receive the web page, ठीक है। तो आप वेब पेज को ट्रांसमिट कर सकते हो या फिर अपने पास रिसीव कैसे करोगे, तो उसके लिए आपको प्रोटोकॉल फॉलो करना पड़ेगा, कौन सा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, एचटीटीपी। तो आप जब कोई भी वेबसाइट ब्राउज करते हो तो उससे पहले लिखा आता होगा एचटीटीपी लिखा होता है, फिर ऐसे डबल स्लैश लगा होता है, फिर लिखा होता है W W dot world wide, फिर आपका जो वेबसाइट हो फिर उसके आगे डोमेन नेम लिखा होता है। अगर एजुकेशन वाला है तो एडू लिखा होता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बात करते हैं, ठीक है, हिंदी में है। नेक्स्ट है यूआरएल। यूआरएल मतलब क्या होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। तो आपको क्या करेगा, एक यूनिफॉर्म रिसोर्स दे देता है जिससे आप क्या करो, लोकेट करो। अगर आप उस चीज को सर्च करते हो तो आपको वहीं प्रोवाइड कराएगा जो चीज आप खोजना चाहते हो, ठीक है। It's the web address of an online resource, ठीक है। ऑनलाइन रिसोर्स का एक वेब एड्रेस होता है, ठीक है। जैसे कि आपको हमारा चैनल जैसे आपको चाहिए होगा, हमने वेबसाइट अगर बना लिया तो आपको वेबसाइट पे जाना होगा, तो आपके पास क्या होना चाहिए, एक लोकेशन होना चाहिए। आपको किस लोकेशन पे जाना है उसके लिए आपको एक सोर्स पता होना चाहिए, रिसोर्स पता होना चाहिए, वो भी क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए। और मान लो कि आपने सिर्फ स्टडी हैक किया, ठीक है, आपने सर्च किया स्टडी हैक, तो बहुत सारे ऐसे चैनल होंगे जिनका नाम स्टडी हैक्स होगा, ठीक है। तो आपको बहुत सारे चैनल ऊपर से नीचे तक देखने को मिल जाएंगे। वही आप क्या करो कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर से जाओ, ठीक है। हम मैंने उसको यूनिफॉर्म बना दिया, ठीक है। अगर आप यूट्यूब में जाके सर्च करोगे at the rate study hacks वन टू थ्री, ठीक है। तो क्या हुआ कि मैंने इसको क्या किया, एक यूनिफॉर्म लोकेशन बता दिया, ठीक है, एक यूनिफॉर्म रिसोर्स दे दिया वन टू थ्री, ठीक है। तो जब आप ये टाइप करोगे तो आपको हमारे चैनल पे ही पहुंचाएगा, ठीक है। तो वैसे ही वेब पेज का भी होता है कि उनका एक खास यूनिफॉर्म रिसोर्स होता है, ठीक है, अल-, सबके लिए अलग अलग होता है, ताकि आप उसको जैसे क्लिक करोगे तो आपको चीजें वहीं पे पहुंचाएगा, ठीक है। The URL consist of four basic part. कौन कौन से फोर बेसिक पार्ट होते हैं? सबसे पहले होता है सर्वर टाइप, कि कौन सा सर्वर है, ठीक है। उसके बाद होता है कि होस्ट नेम, कि आपने कहाँ से होस्ट लिया है। सर्वर टाइप क्या इंडिकेट करता है कि आपका आईएसपी क्या है, कि ठीक है, आपका इंटरनेट सर्वर क्या है, आप कौन से सर्वर से जुड़े हुए हैं, ठीक है। होस्ट नेम आपका इंटरनेट एड्रेस बताता है, ठीक है, जिससे रिमोट कंप्यूटर से जुड़ा होगा, ठीक है। जैसे कि मैं अपने कंप्यूटर से कोई डेटाबेस क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, तो एक क्या होगा, होस्ट नेम होगा, जिस जो क्या बनाएगा, कनेक्टिविटी बनाएगा। जब मैं यहाँ से एक्सेस करूंगा तो वो क्या करेगा, एक्सेस बनाएगा। अगर मान लो कोई साइट करते हो, गूगल करते हो, तो गूगल कहाँ पे है, ठीक है, आप कहाँ से कर रहे हो, ठीक है। तो क्या होता है, एक होस्ट नेम उसको प्रोवाइड है, ठीक है, डॉट कॉम। तो आप क्या करते हो, डोमेन नेम होस्ट नेम से जाके उसकी कनेक्टिविटी बना लेते हो, ठीक है। उसके बाद फोल्डर नेम होता है, ठीक है, एंड क्या होता है, फाइल नेम। तो फोल्डर नेम क्यों जरूरी होता है कि फोल्डर नेम इंडिकेट करता है कि आपका डायरेक्टरी कहाँ पे सेव है, किस नाम से और किस फोल्डर में आपने सारी चीजें अपनी डायरेक्टरी ऑनलाइन सेव की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कुछ प्रोटोकॉल्स है, ठीक है, जिनके बारे में जानेंगे, यूज जानेंगे और नाम जानेंगे, ठीक है। तो पहला एच टी टी पी बता रखा हूँ, hyper text transfer protocol, use to transfer hyper text. इसका यूज क्यों होता है, ट्रांसफर करने के लिए हाइपर टेक्स्ट। फिर है एफ टी पी, मतलब क्या है, file transfer protocol, use to transfer binary and text file over the net, ठीक है। तो आप इंटरनेट पे क्या कर सकते हो, इसके मदद से, एफ टी पी के मदद से क्या कर सकते हो, अपने फाइल को ट्रांसफर कर सकते हो, चाहे वो आपका फाइल बाइनरी फॉर्म में हो या टेक्स्ट में हो या इमेज हो, कोई भी फाइल हो, आप उसको क्या कर सकते हो, ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक। फाइल होता है लोकल फाइल के लिए यूज, ठीक है। न्यूज क्या होता है, न्यूज ग्रुप के लिए या कोई भी न्यूज आर्टिकल है उसको डिनोट करने के लिए, ठीक है। टेलनेट है टर्मिनल नेटवर्क, ठीक है। तो एक टर्मिनल नेटवर्क क्यों होता है, for remote login over TCP या आईपी कनेक्शन, ठीक है। तो कोई रिमोट लोकेशन पे होंगे, ठीक है, तो टेल टर्मिनल नेटवर्क से कनेक्टिविटी बना के आप क्या कर सकते हो, लॉग इन कर सकते हो, किस पे, टीसीपी या आईपी कनेक्शन पे, ठीक है। उसके बाद है टीसीपी आईपी। टीसीपी आईपी क्या है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ये क्या है, सेट ऑफ टू प्रोटोकॉल है। TCP control the flow of data, ठीक है। टीसी क्या करता है, डेटा के फ्लो को कंट्रोल करता है, और आईपी क्या करता है, identify and reach the target computer on the network, ठीक है। तो एक खास आईपी होता है किसी भी सिस्टम का, तो वो क्या करता है, टारगेट करता है कि आपको कौन से सिस्टम से, कौन से कंप्यूटर किसके रिसोर्स से आपको चीजें उठानी है, ठीक है। जैसे मान लो कि मेरे सिस्टम का कुछ आईपी है, ठीक है, मैंने इसको कनेक्टिविटी बना दिया इंटरनेट से, आप चाहते हो कि मेरे सिस्टम के डाटा को फेच करना चाहते हो, ठीक है, अगर मैंने आपको शेयर कर दिया अपना क्या आईपी एड्रेस, तो आप उसको इंटरनेट पे डाल डाल के मेरे सिस्टम से कनेक्टिविटी बना सकते हो। और मैंने यहाँ से अलाउ कर दिया तो आप क्या कर सकते हो, मेरे सिस्टम की सारी चीजों को एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो आईपी क्या होता है, आपको टारगेट computer का क्या बताता है, रीच बताता है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है यूडीपी। यूडीपी क्या है, यूजर डेटाग्राम पैकेट ट्रांसफर, ठीक है। तो ये क्या करता है, ट्रांसफर करता है data between two computer. UDP की मदद से आप क्या कर सकते हो, दो computer के बीच में डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। It is an unreliable protocol offering no guarantee of for data delivery, ठीक है। तो ये रिलायबल सोर्स नहीं है, ठीक है, क्योंकि आप दो computer के बीच में कनेक्टिविटी बना के डेटा ट्रांसफर कर रहे हो, ठीक है। तो जरूरी नहीं कि आपका डेटा डिलीवर भी हो, तो ये गारंटी नहीं करता है डेटा डिलीवरी का, लेकिन हम लोग इसको यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है स्लिप। स्लिप का फुल फॉर्म क्या है, सीरियल लाइन इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। फिर है S M, S M T P. S M T P क्या है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ये ईमेल ट्रांसफर करने में काम आता है, ठीक है। फिर है ट्रिपल पी। ट्रिपल पी क्या है, पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, ठीक है। फिर है डब्ल्यू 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 क्या है, वर्ल्ड वाइड वेब। फिर है S N M P. S N M P क्या है, simple network management protocol. POP क्या है, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, ठीक है। तो जब आपको क्लाइंट को ईमेल भेजना पड़ता है तो एस एम टी पी और पीओपी की जरूरत पड़ता है, ठीक है। फिर है D N S। D N S क्या है, डोमेन नेम सिस्टम या डोमेन नेम सर्वर, ठीक है। फिर है W A P. W A P क्या है, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, ठीक है। जो भी आप वायरलेस एप्लीकेशन कनेक्टिविटी बनाते हो उसके लिए जो प्रोटोकॉल फॉलो होता है उसी को बोलते हैं डब्ल्यू ए पी। फिर क्या है आई मैप। आई मैप क्या है, इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, ठीक है। जो भी इंटरनेट के हेल्प से आप मैसेज डिलीवर करते हो, जैसे जीमेल पे हो गया या बहुत सारे चैट वाले एप्लीकेशन पे, ठीक है, तो आपको कौन सा प्रोटोकॉल फॉलो करना पड़ता है, आई मैप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कुछ फैक्ट जान लेते हैं कि कैसे हमारा protocol for mail delivery use होता है, ठीक है। तो मेल डिलीवरी के लिए कौन कौन सा प्रोटोकॉल यूज करते हैं, तो POP, post office protocol, IMAP, internet message access protocol, ठीक है, S M P, S M T P, ठीक है, simple mail transfer protocol for sending mail message, ठीक है। तो मेल मैसेज जाता कैसे, ठीक है। तो सबसे पहले होता है कि आप जैसे ही मैसेज क्रिएट करते हो, ठीक है, आपने कोई मैसेज क्रिएट किया, ईमेल क्रिएट किया, ठीक है, आपने एड्रेस जा रहा है जिसको आपको सेंड करना है, ठीक है। तो आईमैप क्या काम करता है, वही काम करता है जो आपका पोस्ट ऑफिस का काम करता है कि आप क्या किए कि आपने मेल बनाया, जैसे चिट्ठी लिखा, ठीक है। अब मान लो कि आप चिट्ठी लिख रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक लिख रहे हो, ठीक है, तो आप क्या करते हो, उसको ले जाके कहाँ डालते हो? तो अपने नजदीकी पोस्ट ऑफिस में डाल देते हो, ठीक है। तो वो जो नजदीकी पोस्ट ऑफिस होता है वो कौन होता है? आईमैप होता है, ठीक है। इंटरनेट की दुनिया में, ईमेल की दुनिया में वो आपका नियरेस्ट जो पोस्ट ऑफिस होता है वो होता है आईमैप। वो क्या करता है, आपसे क्लाइंट से सारे मैसेज को लेता है और उसको एक्सेस कर लेता है रिमोट मैसेज की तरह, ठीक है। उसको लोकल में स्टोर करके रख लेता है। जैसे कि आप लोकली जाते हो, अपने चिट्ठी को डाल देते हो पोस्ट ऑफिस में, तो क्या होता है, रिमोट लोकेशन जाने के लिए लोकल में स्टोर हो जाता है, ठीक है। अब क्या होता है कि वहां से एक मेल डिलीवरी बॉय आता है, वो उठाता है और फिर आपके चिट्ठी को टारगेट जगह पे पहुंचा देता है, ठीक है। तो वो काम कौन करता है मेल डिलीवरी का? वो करता है पीओपी, ठीक है। तो इसका क्या काम है? Transferring message from an email server to an email client, ठीक है। तो ये क्या करता है कि आईमैप ने क्या किया, आपके ईमेल को लिया और क्या कर दिया, सर्वर पे डाल दिया। उसके बाद वो आराम से बैठ गया। जैसे कि आपने चिट्ठी दिया तो क्या किया, आपके चिट्ठी को लोकल पोस्ट ऑफिस में सॉर्ट आउट करके उसको डाल दिया डिलीवरी के लिए, ठीक है। उसके बाद काम आता है पीओपी। उसके बाद का काम करता है पीओपी। वो क्या किया कि सर्वर से मैसेज उठाया, फिर देखा कि इसमें किसका एड्रेस डाला है, फिर उसके क्लाइंट के, टारगेटेड क्लाइंट के ईमेल एड्रेस पर उसको सेंड कर दिया, ठीक है। जैसे कि आपका पो-, पोस्टमैन आता है, फिर वो चिट्ठी निकालता है, फिर देखता है अच्छा इसका एड्रेस है, तो वहां पे जाके आपको चिट्ठी डिलीवर कर देता है। तो वही काम करता है पीओपी, ठीक है। तो आईमैप और POP three let the user to save message in server mail box and download them periodically from the server, ठीक है। तो आईमैप और पीओपी हेल्प करता है यूजर को कि आप अपने मैसेज को सेव करके रख सकते हैं कहाँ, तो सर्वर पे। और जब आपका मन करेगा पीरियोडिकली तो आप उस सर्वर से क्या कर सकते हो, उस मैसेज को डाउनलोड कर सकते हो या मैसेज को फेच करके रीड कर सकते हो, ठीक है। तो आईमैप और POP three are use for receiving mails, ठीक है। तो मेल रिसीव करने के लिए भी किसकी जरूरत पड़ेगी, आईमैप की और पीओपी थ्री, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है वेब ब्राउजर, ठीक है। आप सभी वेब ब्राउजर से परिचित होंगे, ठीक है, कि कौन कौन से वेब ब्राउजर होते हैं। Application software that is needed to view web page, ठीक है। ऐसा application software जिसका हम लोग यूज करते हैं किस लिए, वेब पेज को देखने के लिए, ठीक है। आप वेब पेज को ऐसे एक्सेस नहीं कर सकते, उसके लिए आपको क्या नीड होता है, वेब ब्राउजर का, ठीक है। Mosaic was the first web browser developed by National Centre for Super Computing Application NCSA, ठीक है। तो सबसे पहला वेब ब्राउजर कौन था, मोजैक था, ठीक है, मोजैक, ठीक है। और डिफरेंट वेब ब्राउजर जो आज हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है, ओपेरा हो गया, मोजिला हो गया, फायरफॉक्स हो गया, गूगल क्रोम हो गया, सफारी हो गया, ब्रेव हो गया, ठीक है, ब्रेव ब्राउजर भी होता है। तो ये सब क्या है, हमारे वेब ब्राउजर है, इनका यूज करके हम क्या करते हैं, वेब पेज को एक्सेस करते हैं, ठीक है। Mozilla Firefox is an open source web browser which is available free of cost. It doesn't require any licence, ठीक है। तो ये क्या है, लाइसेंस फ्री है। Mozilla Firefox open source web browser है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अवेलेबल है, तो इसके लिए आपको कोई भी लाइसेंस की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। आ, आपको गूगल क्रोम के लिए भी नहीं जरूरत पड़ती है, ठीक है, गूगल क्रोम भी आपके लिए फ्री है। वेब ब्राउजर लोगे तो ब्रेव ब्राउजर भी आपके लिए फ्री है, ठीक है, आप इसको डाउनलोड करके यूज कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। ये सब डिफरेंट वेब ब्राउजर है, ठीक है, मैक के लिए है क्रोम, सफारी, ठीक है, विंडोज, लाइनक्स, एंड्रॉइड, सब में ये यूज होते हैं। कौन कौन से? Chrome, Firefox, Safari, Opera, Internet Access, Explorer, ये सब आपने देखा होगा वेब ब्राउजर अपने सिस्टम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है सर्च इंजन, ठीक है। वेब ब्राउजर तो पढ़ लिया कि आपको वेब पेज का एक्सेस दे दिया, ठीक है, लेकिन आपको डेटाबेस से खोजनी है चीजों को, ठीक है, तो उसके लिए क्या आपके इस्तेमाल में आएगा, वो आएगा सर्च इंजन, ठीक है। Online tool that searches for result in database based on the search query submitted by the internet user, ठीक है। इसका काम क्या है कि ये आपको एक सर्च इंटरफेस प्रोवाइड कराता है, ठीक है, जहाँ पर जो भी चीज सर्च करते हो वो क्या करता है, नेटवर्क के डेटाबेस में छानता है सारी चीजों को, ठीक है, खोजता है, और जहां भी उनको वो डेटाबेस में चीज मिलता है तो उसको वहां से फेच करता है और आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले पे दिखा देता है कि आपके वेब पेज पे ये दिखा देता है कि आपने जो डेटा सर्च किया था उससे रिलेटेड ये सारी डेटा है, ठीक है। These finds result in their database, sort them and make an order list of these result based on search algorithm, ठीक है। तो सर्च एल्गोरिदम के बेस पे वो सारे डेटा को फेच करता है, फिर उसको एल्गोरिदम के बेस में जो सबसे ज्यादा सर्च किया जाता है उसको सबसे टॉप पे रखता है, फिर जो उससे कम होता है उसको उसके नीचे, ठीक है। तो एक अरेंज वे में आपको दिखाता है कि सबसे टॉप वेबसाइट ये है आपके लिए, आप जो सर्च कर रहे हो उससे अगर आपको अल्टरनेटिव चाहिए तो ये है, उसका अल्टरनेटिव ये है, उसका अल्टरनेटिव ये है, तो सारा एक लिस्ट बना के आपको देता है ऑर्डर वे में, ठीक है। This list is generally called the search engine result page, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, सर्प बोलते हैं, मतलब क्या है, सर्च इंजन रिजल्ट पेज, ठीक। First ever search engine in the world was Archie which was developed by Alan Emtage, ठीक है। तो सबसे पहला सर्च इंजन कौन था, आर्चाई था, ठीक है, जिसको डेवलप किया गया था एलन इम्टेज के द्वारा, ठीक है। एग्जाम्पल क्या क्या है सर्च इंजन के, याहू है, गूगल है, ठीक है। चलिए मैं आपको सर्च इंजन दिखाता हूँ कि कैसे वर्क करता है, कौन कौन से है, ठीक है। ठीक है, तो देख पा रहे होंगे कि यह क्या है, गूगल सर्च इंजन है, ठीक है। एक होता है डक डक गो, ठीक है, तो डक डक गो भी सर्च इंजन है, ठीक है, जिससे आप कोई भी चीज प्राइवेट बिना ट्रैक हुए कोई भी चीज सर्च कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद क्या है, बिंज है, ठीक है, बाइदू है, तो बाइदू क्या है, चाइनीज है, ठीक है। तो आप कैसे वर्क करता है कि इसमें आप कोई भी चीज सर्च करते हो तो कैसे शो करता है, जैसे मैंने अपने चैनल का नाम सर्च किया at the rate study hack one two three, तो क्या हुआ, एक लिस्ट दे दिया, ठीक है। सबसे टॉप पे देख रहे होंगे कि मेरा चैनल, क्योंकि मैंने फॉर्म रिसोर्स लोकेटर दिया है, ठीक है, यूआरएल का मैंने बताया था फुल फॉर्म वो दिया है, तो मेरा ही चैनल एक्सेस कर रहा है, ठीक है। और सारी रिलेटेड चीजें जो भी होंगी उसको लिस्ट बाय लिस्ट नीचे तक दिखा रहा है, ठीक है।
ठीक है, तो आपने देख लिया कि सर्च इंजन के बारे में जो भी बताया वो सारी चीजें दिखा भी दी कि कैसे काम करता है। ठीक, आगे बात कर लेते हैं, आगे बात करते हैं वर्ल्ड वाइड वेब की। ठीक है, तो कब स्टार्ट हुआ था? तो 1989 में, किसके द्वारा? सर्न, एट सर्न। ठीक है, सर्न पे हुआ था। सर्न क्या है? European centre for nuclear research. ठीक है, वहीं पे स्टार्ट हुआ था वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है, ये क्या है? सॉफ्टवेयर Technology है जो कि अलाउ करता है consolidation of hypertext, graphics, audio, video and multimedia to provide information on almost each and every topic, subject and area. ठीक है, तो वर्ल्ड वाइड वेब आपको क्या प्रोवाइड करता है? एक अलाउ करता है, एक ऐसा Technology है, सॉफ्टवेयर Technology जो आपको अलाउ करता है कि आप क्या सर्च करो। ठीक है, आपको कोई टेक्स्ट सर्च करना है, टेक्स्ट भी सर्च कर सकते हो, कोई ग्राफिक्स है, ऑडियो है, वीडियो है, मल्टीमीडिया है, ठीक है, सबको सर्च करने के लिए उसके बारे में इंफॉर्मेशन आप ले सकते हो, गेन कर सकते हो। ये प्रोवाइड करता है कौन? W W dot world wide web. ठीक है, तो इसलिए आप जब कोई भी चीज एक्सेस करते हो, गूगल भी करते हो, तो क्या लगाते हो? डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, ठीक है, गूगल डॉट कॉम। तो ये आपको एक क्या बताता है, ये सॉफ्टवेयर Technology है, ठीक है, जिसके बिना आपका वेबसाइट ओपन नहीं होता है। ठीक है, तो सारी चीजें इस डेटाबेस में क्या होती है, स्टोर होती है, वहीं से आपको फेच करके आपको देता है वो सारी Data. चलिए नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट है बैंडविड्थ। ठीक है, तो the number of bit transferred by a channel per unit time is called bandwidth. ठीक है, तो बैंडविड्थ क्या है कि कितने नंबर, ठीक है, प्रति यूनिट समय में एक चैनल द्वारा स्थानांतरित बिट्स की संख्या को बैंडविड्थ कहा जाता है। ठीक है, in order to get internet connection we need modem. ठीक है, अगर हमको इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए तो हमको क्या जरूरत पड़ेगी? मोडेम। मोडेम क्या करता है? मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर का काम करता है। ठीक है, modem convert the digital signal from the computer into analogous signal that can travel through the telephone lines and vice versa. ठीक है, तो क्या करता है मोडेम? ठीक है, मॉड्यूलेटर का भी काम करता है और डीमॉड्यूलेटर का भी। ठीक है, तो मॉड्यूलेटर का काम कहाँ पे करता है? जहां से आप सेंड कर रहे हो। ठीक है, आपने कोई Data डाला, ठीक है, वो क्या था? Digital फॉर्म में था, उसको क्या किया? मॉड्यूलेट कर दिया एनालॉगस फॉर्म में, फिर उसको कहाँ डाल दिया? तो केबल लाइन पे डाल दिया। ठीक है, सिग्नल किसके द्वारा चला गया? टेलीफोन लाइन के द्वारा टारगेटेड सिस्टम के पास चला गया। ठीक है, टारगेटेड यूजर के पास आया, तो मोडेम अब क्या कर रहा है? उस मॉड्यूलेटेड Data को क्या कर रहा है? डीमॉड्यूलेट कर रहा है, मतलब क्या है, Data को डिकोड कर रहा है, फिर से उस एनालॉग सिग्नल को डिकोड करके क्या बना रहा है? Digital सिग्नल बना रहा है, जिसको आपका सिस्टम, आपका computer क्या कर पाए? एक्सेस कर पाए। ठीक है, तो यही मोडेम का काम है।
ठीक है। नेक्स्ट है router. Router is also attach to access the network. Router is use to connect two different network, ठीक है। तो राउटर किससे कनेक्ट होता है? तो नेटवर्क से कनेक्ट होता है। क्यों? क्योंकि आपको नेटवर्क से क्या चाहिए? कनेक्टिविटी बनानी है, ठीक है। तो ये इसका काम यही है कि दो अलग-अलग नेटवर्क को क्या करे? कनेक्ट करे, ठीक है। इसके बारे में डिटेल हम लोग networking में जानेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक ओवरव्यू आप ले लो, ठीक है। नेक्स्ट है modem. Modem connects your home network to your internet service provider and a router lets all our wired and wireless device use our internet connection at once and allow them to talk to one another directly. तो मोडेम क्या करता है? आपके घर का जो नेटवर्क होता है, ठीक है, जो आपका राउटर है, ठीक है, राउटर से आपका मोडेम कनेक्ट हुआ। मोडेम क्या करता है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट करवाता है, ठीक है। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आपको क्या देता है? एक बैंडविड्थ एलोकेट करता है कि आप हाँ एक्सेस कर सकते हो आप इंटरनेट को, ठीक है। और मोडेम किससे कनेक्ट होता है? तो राउटर से कनेक्ट होता है। राउटर क्या करता है? आपको वायरलेस, वायरलेस या फिर वायर्ड कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है, जिससे आप इंटरनेट कनेक्शन कर पाते हो। किसमें? अपने computer में, अपने मोबाइल में, जितने भी आप चाहो अपने एप्लीकेशन में इंटरनेट कनेक्टिविटी कर पाते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें, कुछ ऐसा है, ठीक है। आपको आईएसपी ने केबल से प्रोवाइड किया, आपको मोडेम में डाला, आपको बैंडविड्थ दे दिया, फिर आपने क्या किया, उसको राउटर से कनेक्टिविटी बना ली, ठीक है। तो राउटर से कनेक्टिविटी बना ली तो वाईफाई सिग्नल जनरेट करेगा, तो आप अब डिफरेंट सिस्टम को क्या कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है डाउनलोडिंग। डाउनलोडिंग क्या होता है? Transmission of a file और data from one computer to another over a network, usually from large server to a user server, ठीक है। तो डाउनलोडिंग क्या करता है कि ट्रांसमिशन होता है डेटा का, ठीक है, एक computer से दूसरे computer पे डेटा करते हैं ओवर इंटरनेट, ठीक है। नेटवर्क कनेक्टिविटी बना के अगर आप कोई भी डेटा किसी को सेंड कर रहे हो, ठीक है, तो सेंड करते हो तो अपलोड होता है, लेकिन कोई टारगेटेड यूजर होगा, जैसे कि छोटा यूजर है, ठीक है, वो बड़े सिस्टम से क्या करता है, चीजों को, कंटेंट को क्या करता है, डाउनलोड करता है। जब उसको आप फेच करते हो तो उसको बोलते हैं डाउनलोडिंग, ठीक है। It refers to general transfer of data और टू ट्रांसफरिंग अ स्पेसिफिक फाइल, ठीक, कुछ ऐसे डाउनलोडिंग होता है, ठीक है। Download manager is used which manage the downloading of files from internet which may be built into a web browser और यूजुअली मोर सोफिस्टिकेटेड प्रोग्राम, ठीक है। तो जो भी डेटा आप नेटवर्क से क्या करते हो, अपने सिस्टम में डालते हो, ठीक है, उसको बोलते हैं डाउनलोडिंग, ठीक है। तो आपके एंड से डाउनलोडिंग हो रहा होगा, लेकिन कोई तो होगा जो डेटा आपको सेंड कर रहा होगा, ठीक है। तो जो आपको डेटा सेंड करता है नेटवर्क पे आप जो अपलोड करता है, ठीक है, उसको बोलते हैं uploading. Means data is being sent from your computer to internet, ठीक है। तो आप क्या करो कि इंटरनेट से कनेक्टिविटी बनाई, आपने एक वेबसाइट बना लिया, ठीक है। तो आप क्या करो, कोई मूवी था उसको आपने क्या किया, अपलोड किया, आप उसको नेट इंटरनेट पे डाल रहे हो, ठीक है। और दूसरे एंड पे कोई यूजर होगा जिसको मूवी चाहिए, तो वो क्या करेगा, आपके वेबसाइट से जैसे क्या करेगा, उसको डाउनलोड करेगा, ठीक है। तो उसको बोलते हैं डाउनलोडिंग, और आप जो कर रहे हो उसको बोलते हैं अपलोडिंग, ठीक है। It include sending email, posting photos on social media site etc. ठीक है, even clicking on link on a web page sends a tiny data upload. ठीक है, जैसा वेब पेज पे भी क्लिक करते हो तो क्या करता है, थोड़ा सा Data अपलोड कर देता है। ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेक्शन है। ठीक है, तो आज का पहला क्वेश्चन क्या रहेगा कि which of the following is best suited for remote administration of a computer. निम्नलिखित में से कौन सा computer के दूरस्थ प्रशासन के लिए सबसे उपयुक्त है? चार ऑप्शन है, वॉइस, ब्राउजर, एचटीएमएल, टेलनेट। ठीक है, तो रिमोट एक्सेस पे एडमिनिस्ट्रेटर नेट से कैसे कनेक्टिविटी बना सकता है, ठीक है, अपने computer में यही पूछ रहा है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो क्या बताया था मैंने आपको, टेलनेट। ठीक है, तो यही होएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट कह रहा है कि which of the following refers to a huge database of internet resource such as web page, news group, program, image, etc and help to locate information on world wide web. ठीक है, कौन सा है निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट संसाधनों जैसे वेब पेजों, समाचार समूहों, कार्यक्रमों, छवियों आदि के विशाल डेटाबेस को संदर्भित करता है और वर्ल्ड वाइड वेब पर जानकारी का पता लगाने में मदद करता है। चार ऑप्शन है, web server, domain, search engine, protocol. तब क्या करते हो, आपको कोई भी चीज Data खोजना हो, इमेज या फिर न्यूज, ठीक है, कुछ भी खोजना होता है तो आप कहाँ जाते हो, ठीक है, तो कहाँ जाते हो आप, सर्च इंजन से उस चीज को क्या करते हो, सर्च करते हो। ठीक, नेक्स्ट है which of the following search engine is dominating market with maximum number of searches on on it. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा खोज इंजन सबसे अधिक खोजों के साथ बाजार पर हावी है? ठीक है, सबसे बेस्ट सर्च इंजन कौन सा? Yahoo, Bing, ask dot com, Google. ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, सब यूज करते हैं इसको। आई होप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया हो। तो क्या होगा, गूगल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है what is the bandwidth required for a broadband internet connection. ठीक है, तो ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन के लिए कौन सा बैंडविड्थ रिक्वायर्ड है? ठीक है, चार ऑप्शन है, एक सौ अट्ठाईस के बी पी एस, दो सौ छप्पन के बी पी एस, अट्ठाईस के बी पी एस, पाँच सौ बारह के बी पी एस। ठीक है, फटाक से आंसर करना।
ठीक है, आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया हो। तो क्या होगा, two fifty six K B P S. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि which of the following is the communication protocol that sets the standard used by every computer that access web page information. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा संचार प्रोटोकॉल है जो वेब आधारित जानकारी तक पहुँचने वाले प्रत्येक computer द्वारा उपयोग किए जाने वाले मानक को निर्धारित करता है। ठीक है, चार ऑप्शन है, H T T P, H T M L, D M L, X M L. फटाक से आंसर करना, बहुत ही इजी है, आपको बता रखा हूँ। तो वो कौन सा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है जो स्टैंडर्ड यूज किया जाता है हर computer के द्वारा। कि आप कोई भी वेबसाइट जैसी सर्च करते हो तो उसके पीछे कौन क्या लगा होता है, एच टी टी पी जरूर लगा होता है। ठीक है, तो यही हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, अब कोई भी वेबसाइट ओपन करो, ठीक है, तो उससे पहले H T T P double slash ऐसे लिखा होगा, उसके बाद वेबसाइट का डोमेन होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है choose the search engine among the following. इनमें से सर्च इंजन कौन सा है ये आपको चूज करना है। ठीक है, आप एलिमिनेशन से भी कर पाओगे आसानी से। Baidu, Netscape, Opera, Rediff mail. ठीक है, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कौन सा है सर्च इंजन, तो बाइदू है एक सर्च इंजन। ठीक है, चाइनीज सर्च इंजन है। ठीक है, इंडिया में बैन है तो आप नहीं यूज कर पाओगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है while searching the information on internet we may come to notice H T T P S, what does S represent. ठीक, तो एस क्या रिप्रेजेंट करता है आपको बताया हूं। ठीक है, सिक्योर स्टोरेज सिस्टम सिंपल। ठीक, तो आप कोई भी चीज को क्या करना चाहोगे, अगर आप कहीं भी इंटरनेट एक्सेस करो तो अपने सिस्टम को क्या करना चाहोगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो क्या करना चाहोगे, सिक्योर करना चाहोगे। ठीक है, तो एस का स्टैंड होता है, एस रिप्रेजेंट क्या करता है, सिक्योर। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है कंसीडर द यूआरएल। ठीक है, आप यूआरएल देखो, H T T P S dot slash example dot O R G dot index dot H T M L, which of the following are content in the U R L. U R L में क्या क्या चीजें होती है, चार चीजें होती है। ठीक है, मैंने आपको बताया था, browser name, file name, host name, email address, protocol. ठीक है, choose the correct answer from the option given below. कौन कौन सा, A B C only, A C E only, B C E only, C D E only. ठीक है, दस सेकेंड आपका स्टार्ट होता है, फटाक से आंसर करना।
इसके साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो क्या क्या होता है आपको बताया था, क्या होता है, फाइल नेम होता है, ठीक है। फिर क्या होता है, होस्ट नेम होता है, और क्या होता है, प्रोटोकॉल होता है, ठीक है। चार चीजें में से तीन चीजें होती है, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही, option number three, B C E only. ठीक, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि which of the following are web search engine, इन सब में से वेब सर्च इंजन कौन सा है? Duck duck go, Google, Yahoo search, Bing, Pinterest, ठीक है। Choose the correct answer from the option given below, B C and D only, A B C and D only, B and E only, A B C D and E only, ठीक है। फटाक से आंसर करना है, दस सेकेंड मिलेंगे, बड़ी आसानी से एलिमिनेट करके कर पाओगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कौन कौन सा सर्च इंजन है, web search engine, duck duck go है, मैंने आपको दिखाया था, गूगल भी दिखाया था, और बिंज भी दिखाया था, और याहू भी क्या है, सर्च इंजन है, ठीक है। तो कौन सा नहीं है, पिंटरेस्ट क्या है, एक वेबसाइट है, वेब पेज है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारा सही answer, A B C and D one. चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट कह रहा है the collection of linked information residing on computers which is accessible through internet is called, ठीक है। computer पर मौजूद लिंक्ड सूचनाओं का वह संग्रह जिसे इंटरनेट के माध्यम से एक्सेस किया जा सकता है कहलाता है, उसे क्या कहलाते हैं, ठीक है। H T T P, H T M L, W W W, U R L, ठीक। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया। तो क्या होगा, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है। आप कोई भी वेबसाइट जो होता है वो लिंक्ड किससे होता है, वर्ल्ड वाइड वेब से, ठीक है। यहीं पे सारा Data होता है, जो भी पिक्चर हो गया, ग्राफिक्स हो गया, ठीक है, सारे Data यहीं से लिंक्ड होते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है what does S in the protocol H T T P S signify in the web address, ठीक है, ये अभी बताया था, ठीक है। क्या, it is a secure protocol, it is an insecure protocol, it is an important protocol, it is a significant protocol, ठीक है। फटाक से आंसर करना क्या होगा, ये अभी ही बताया था आपको इसका फॉर्म। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो क्या होगा, ये क्या है, एक सिक्योर प्रोटोकॉल है, ठीक है। एस फोर क्या था, सिक्योर था। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है Internet Explorer and Mozilla Firefox are, ठीक है, ये सब क्या है, फटाक से आंसर करना है। वेब पोर्टल है, डब्ल्यू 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 ब्राउजर्स है, सर्च इंजन है, कंपाइलर्स है। फटाक से आंसर।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो, ठीक है। तो डब्ल्यू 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 ब्राउजर भी बोलते हैं और क्या बोलते हैं, वेब ब्राउजर भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर से जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें computer पढ़ना एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।